दोस्तों, ऐसे तो इतिहास हमें कई राजा महाराजाओं और सिपाहियों से परिचय कराता है जिनकी क्रूरता को सुनकर आत्मा कांप जाती है, लेकिन आज हम जिस शासक के बारे में बताने जा रहे हैं उसने अपने जीवन का पहला कत्ल खेलने और कूदने की उम्र 12 साल में कर दिया था। वह एक ऐसा क्रूर शासक था जिसको आज भी इतिहास के पन्ने पलटने पर एक हत्यारे की नजर से देखा जाता है, लेकिन जन्म से कोई हत्यारा या खलनायक नहीं होता है, बल्कि उसकी जीवन और परिस्थिति उसको खौफनाक कदम उठाने पर मजबूर कर देती है। जी हां, आज हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं चंगेज खां के बारे में। चंगेज खान एक बहुत ही कुशल और क्रूर मंगोलियन सम्राट था जिसने अपने युद्ध कौशल से सन 1206 से लेकर सन 1227 तक एशिया और यूरोप के एक बड़े हिस्से को जीत लिया था। चंगेज खां के जन्म सन 1162 के आसपास मंगोल के एक खाना बदाउस इलाके में हुआ था। चंगेज खान जब 10 वर्ष के था तो उसके पिता का देहांत हो गया। पिता के मृत्यु के बाद चंगेज खान अनाथ हो गया। अनाथ होने के बाद भी चंगेज खान कठिन परिश्रम करता रहा और आगे बढ़ता चला गया। चंगेज खान बचपन से ही बहुत बड़ा गुस्सैल था। एक बार उसके छोटे भाई ने उसकी मछली को चुराकर खा लिया तो उसने गुस्से में आकर अपने ही छोटे भाई की हत्या कर दी। चंगेज खान का बचपन का नाम तहमुदीन था। उसने शुरू से अपने काबिलियत के बल से अपने काबिले में एक अच्छा खासा प्रभाव बना लिया था। वह दिन आ ही गया जिस दिन मंगोल की सभा ने चंगेज खां को अपना सरदार घोषित कर दिया और सभा के लोगों ने उसे कगान की उपाधि दे डाली, जो आगे चलकर खान में बदल गया। चंगेज खान नाम उसे तब मिला जब कई राजाओं ने उसकी स्वाधीनता को स्वीकार कर ली और पृथ्वी का एक बड़ा क्षेत्र उसके कब्जे में आ गया। अब तहमुदीन चंगेज खां बन गया, जिसका अर्थ होता है विश्व का सम्राट। चंगेज खान ने सन 1206 से लेकर सन 1227 तक दुनिया के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया था, जिसका क्षेत्रफल 3 करोड़ 30 लाख किलोमीटर तक फैला हुआ था। यह क्षेत्रफल दुनिया का 22% हिस्सा है। चीन से लेकर बुखारा तक उज्बेकिस्तान, समरकंद, रूस, अफगानिस्तान, इराक, ईरान, बुल्गारिया और हंगरी तक चंगेज खां का साम्राज्य फैला हुआ था। इतिहास में इतना क्षेत्रफल कोई दूसरा सम्राट नहीं जीत पाया। चंगेज खान ने अपने सेना और घोड़ा को युद्ध के लिए एक विशेष ट्रेनिंग दी थी ताकि युद्ध में एक घोड़ा के मरने के बाद दूसरा घोड़ा उसका जगह ले सके।
युद्ध के समय चंगेज खान की सेना विरोधियों की सेना से कम होती थी, लेकिन वह अपने पक्के अनुशासन और संगठन की वजह से युद्ध को जीत लेती थी। युद्ध में विजय प्राप्त करने के बाद चंगेज खान जिस जिस शहर में जाता उस शहर को वह तबाह कर देता था। इतिहासकारों के अनुमान के अनुसार उसने अपने समय के 11% आबादी को मार डाला था। चंगेज खान की क्रूरता का पता इस बात से लगाया जा सकता है कि जब उसने ईरान पर आक्रमण किया तो उसने वहां के 75% लोगों को मार डाला। चंगेज खान ने उज्बेकिस्तान के बड़े शहर बुखारा और राजधानी समरकंद को पूरी तरह से जलाकर राख कर दिया। चंगेज खान के आक्रमण बुखारा पर आक्रमण के बाद वहां के 10 लाख जनसंख्या में से सिर्फ 50,000 ही लोग जीवित थे। इतिहासकारों के अनुसार चंगेज खान के आक्रमण के समय जितनी आबादी इराक की थी उतना आबादी पुनः वापस आने में 7.5 साल का समय लगा। चंगेज खान ने चीन को दीवार को भेद कर जब उसकी राजधानी बीजिंग पर हमला किया तो उसके बाद चीन की जनसंख्या में भारी गिरावट दर्ज की गई। उसके बाद चंगेज खान का योजना था कि पूरे भारत को रौंदते हुए आसाम के रास्ते मंगोलिया लौट जाएं, लेकिन दिल्ली के सुल्तान इल्तुतमिश से हार मानने और बीमारी के कारण उसे वापस लौटना पड़ा। इस तरह उत्तर भारत एक बड़े भयानक बर्बादी से बच गया। चंगेज खान युद्ध के दौरान जिस भी राजा का राज्य जीत लेता वह उन राजाओं के पत्नी और बेटियों के साथ नग्न होकर सोता और उनके साथ शारीरिक संबंध बनाता तथा नग्न परेड भी कराता था। इतिहासकारों के अनुसार चंगेज खान हजारों नहीं बल्कि करोड़ों बच्चों का बाप था। संख्या टिश्यू के अनुसार जांच में यह पाया गया कि आज भी चंगेज खान के 1 करोड़ 60 लाख पुरुष वंशज जिंदा हैं। अगर महिला वंशज की बात करें तो यह संख्या दुगनी हो जाएगी। इसका मतलब यह होता है कि पृथ्वी के लगभग 3 करोड़ लोग चंगेज खान का वंशज हैं। कुछ इतिहासकारों के अनुमान के अनुसार आज भी चीन का हर एक तीसरा आदमी चंगेज खान का वंशज है। धार्मिक मामलों में चंगेज खान बहुत ही दयालु था तथा वह सभी धर्मों का सम्मान करता था। चंगेज खान एक विचारधारा साम्यवाद को मानता था।
आप उसे उसका धर्म भी कह सकते हैं। समावाद में नीले आसमान की पूजा की जाती है। चंगेज खान ताओ धर्म गुरु से भी ज्ञान की चर्चा करता था तथा चंगेज खान मरने के समय तक अपने धर्म समावाद पर कायम रहा। उसे जब भी कठिनाई होती थी वह नीले अंबर की ओर देखता था। यह बात की पुष्टि कोई नहीं करता कि चंगेज खान की मृत्यु कैसे हुई, उसे दफनाया गया या जलाया गया। एक कहानी के अनुसार चंगेज खान की मृत्यु घोड़े से गिरकर हो गई थी। चंगेज खान सन 1227 में 65 साल की उम्र में अपने पीछे एक बड़ा इतिहास छोड़ गया। या आप कह सकते हैं कि चंगेज खान की मृत्यु 65 साल की उम्र में हुई थी। और हम आपको यह भी बता दें कि चंगेज खान मुस्लिम धर्म से संबंध नहीं रखता था।